जया ने हाल ही में कॉस्मेटिक के सामान का व्यापार शुरू किया है। वह दो मिनट में सामान का एक बैग तैयार कर लेती है। अगर वह इस काम को करने के लिए अपने सात मित्रों की सहायता ले तो 1200 बैग तैयार करने में उसे कितने घंटे लगेंगे? हम पहले ये पता कर लेते हैं कि अगर वह सभी बैग खुद तैयार करे तो दो मिनट प्रति बैग के हिसाब से 1200 बैग तैयार करने में उसे कितना समय लगेगा? तो ये हो जाएगा दो गुणा बारह सौ, यानी कि 2400 मिनट। यानी कि अगर वो खुद 1200 बैग तैयार करे तो उसे 2400 मिनट लगेंगे। लेकिन वह अपने सात मित्रों की सहायता से इसे करना चाहती है। और हम ये मान लेते हैं कि उन्हें भी एक बैग को तैयार करने में लगभग दो मिनट ही लगते हैं। आप शायद सोच रहे होंगे कि 2400 को सात से विभाजित, यानी कि डिवाइड करके हम कुल बैग तैयार करने में लगने वाला समय जान सकते हैं। लेकिन ध्यान दीजिए कि वास्तव में यहाँ जया और उसके सात मित्रों सहित आठ लोग इस काम को कर रहे हैं। इसलिए वास्तव में अब अकेली जया की तुलना में आठ गुणा तेज़ी से बैग तैयार होंगे। अगर केवल एक व्यक्ति 1200 बैग तैयार करे तो 2400 मिनट लगेंगे। लेकिन अगर इसी काम को आठ लोग करेंगे तो आठ गुणा कम समय लगेगा। इसलिए आठ लोगों के साथ 1200 बैग तैयार करने में लगने वाला समय होगा 2400 भाग आठ, यानी कि 300 मिनट। और यही हमारा उत्तर है। लेकिन अभी प्रश्न के अनुसार 300 मिनटों को घंटों में बदलना बाकी है। तो 300 मिनट कितने घंटों के बराबर है? एक घंटे में 60 मिनट होते हैं। इसलिए 300 मिनटों को घंटों में बदलने के लिए हम इसे 60 से विभाजित कर लेते हैं। तो 300 भाग 60 हुए पाँच घंटे। तो इस प्रकार जया और उसके सात मित्रों, यानी कि कुल आठ लोगों द्वारा सामान के 1200 बैग तैयार करने में लगने वाला समय है पाँच घंटे।